तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड के बीच जो फर्स्ट t20 मैच होने वाला, इसकी मैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स आपको दिखाने वाला हूँ। तो जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया था, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे क्रिएट टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं my team पर जाके एक एक करके आपको एडिट करके दिखाऊंगा। और आप इस तरह से my team पर जाके भी क्रिएट टीम कर सकते हैं और वहाँ पे मल्टीपल्स टीम बनाना थोड़ा आसान होता है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ कि ला कुछ पिछले कुछ वीडियो जाकर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं। तो इसीलिए इसी आ, इसी वजह से आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से अर्निंग हो सके और आप अच्छे से जीत सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर चल के पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। Of course Jos Buttler, Litton Das और नरुल हसन, इस तरह से तीन ऑप्शन यहाँ पर मौजूद है विकेट कीपिंग में। तो शुरुआत में मैं जॉस बटलर ऑफकोर्स लेना ही है। इन दोनों के मतलब बांग्लादेश और इंग्लैंड के बीच तीन ओडीआई की सीरीज़ भी हुई दोस्तों, जिसमें अगर देखेंगे तो जॉस बटलर का परफॉर्मेंस एक मैच में काफ़ी अच्छा रहा, एक मैच में ठीक ठाक रहा और एक मैच में कुछ भी नहीं रहा। जॉस बटलर ने एक मैच में छिहत्तर रन बनाए, एक मैच में छब्बीस रन बनाए और एक मैच में उनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था, तो इनको ज़रूर ले लूँगा। लिटल दास इस सीरीज़ में इतना कुछ मतलब नहीं थे मेरे ख्याल से। बात करते हैं बैटिंग पर, डेविड मलान, पी सॉल्ट और एन हुसैन, इस तरह से तीन बल्लेबाजों को मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ, जिसमें से डेविड मलान ओडीआई सीरीज़ में भी थे, उन्होंने एक मैच में शतक बनाया और बाकी कुछ खास नहीं कर पाए, तो इनको मैं एक शतक की वजह से ज़रूर अपनी टीम में शामिल करूँगा। पी सॉल्ट काफ़ी अच्छा प्लेयर है, हम सबको पता है, और एन हुसैन शांतो ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था दोस्तों। शांतो की अगर बात करूँ तो दो फिफ्टी लगाए थे, एक में अट्ठावन रन और एक में तिरपन रन बनाए थे, तो इसीलिए इनको भी नहीं छोड़ना है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको ज़रूर शामिल करूँगा। ऑलराउंडर पर चलते तो काफ़ी टफ डिसीजन है, क्योंकि जो भी पांच ऑलराउंडर है सभी लेने जैसे हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल पांच को तो नहीं लूँगा, ऑफकोर्स शाकिबुल हसन को लूँगा। इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है इस सीरीज़ में दोस्तों, मतलब ओडीआई सीरीज़ में एक मै एक मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में एक विकेट और तीसरे मैच में चार विकेट लिए दोस्तों। और साथ ही साथ अगर इनके बल्लेबाजी की अगर बात करें तो यहाँ पर एक मैच में पिचहत्तर रन और एक मैच में अट्ठावन रन बनाए, तो कुल मिलाकर फुल इन्होंने ऑलराउंड परफॉर्मेंस किया, तो इसीलिए इनको नहीं छोड़ सकते। वैसे भी छोड़ना रिस्की रहता है इनको। और लास्ट मैच में तो इन्होंने पचहत्तर रन भी बनाए और चार विकेटें भी लिए। सैम कुरन की बात करें तो इनको दो ही मैचेस खेलने को मिले थे और दोनों मैच में इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, चार विकेट और दो विकेट भी उन्होंने लिए हैं और साथ ही साथ एक मैच में थर्टी थ्री और एक मैच में ट्वेंटी थ्री मतलब तेईस रन भी बनाए हैं। तो इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार आया है। और मेहंदी हसन मिर्ज़ा की अगर बात कर ले दोस्तों तो मेहंदी हसन मिर्ज़ा ने भी इस जो ओडीआई सीरीज़ हुई उसमें दो विकेट दो विकेट, एक विकेट, कुल मिलाकर तीनों मैचेस में पाँच विकेटें ली है। तो इसीलिए मेहंदी हसन मिर्ज़ा को भी लेना काफ़ी ज़रूरी है। इसके अलावा मोइन अली का भी परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं रहा है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम गेंदबाजी पर चलते हैं क्योंकि गेंदबाज भी लेना यहाँ पर ज़रूरी है। तो गेंदबाजी की बात करें तो जोफ्रा आर्चर, जी हाँ दोस्तों, जोफ्रा आर्चर काफ़ी दिनों के बाद इंजरी से लौटे हैं, तो यहाँ पे उनको मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा क्योंकि ओडीआई की सीरीज़ में इन्होंने भी दो मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस किया, दो विकेट और तीन विकेट ली है, तो इसीलिए इनको तो लेना ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात, जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पर आदिल रशीद को ड्रॉप नहीं कर सकते। जी हाँ दोस्तों, आदिल रशीद ने एक मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में चार विकेट, एक मैच में दो विकेट, तो इस तरह कुल मिला के ओडीआई की सीरीज़ में उन्होंने आठ विकेट चटका है, तो इनको यहाँ पे बाहर नहीं रख सकते। बात करते हैं तस्किन अहमद की, तो इनको मैं इस टीम में ले लूँगा क्योंकि उन्होंने दो मैचेस खेले ओडीआई में, एक विकेट और दूसरे में तीन विकेट और साथ ही साथ बल्ले से इक्कीस रन भी बनाए थे, तो इसीलिए यहाँ पर इनको भी इस टीम में मैं शामिल कर लूँगा। तो कुल मिला के यह थी पहली टीम, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर लिए हमने ले ली है जिन्होंने परफॉर्मेंस भी अच्छा किया है। चलिए दोस्तों अभी नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ऑफकोर्स यहाँ पे देख सकते हैं शाकिबुल हसन को, जैसे कि मैंने बताया ऑलराउंड परफॉर्मेंस रहा है, सैम कुरन का भी ऑलराउंड परफॉर्मेंस रहा, तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। चलिए प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे दो कीपर है, जॉस बटलर और लिटल दास, दोनों को मैं इस टीम में ले लूँगा। N Hussain Shanto, David Malan, P Salt, तीनों अच्छे बल्लेबाज मैं ले रहा हूँ। शाकिबुल हसन, सैम कुरन और एम हसन मिर्ज़ा स्तर से तीन ऑलराउंडर और आदिल रशीद, तस्किन अहमद और जोफ्रा आर्चर तीन गेंदबाज रहेंगे। तो कुल मिला के फुल अच्छी खासी टीम बनी है। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए तो यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन बड़ी बड़ी लीगों पर कॉन्सेंट्रेट ज़्यादा कीजिएगा, वहाँ पे जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर ये बता रहा हूँ। दोस्तों अगर बात करें तो कैप्टन शाकिबुल और सैम करन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया, दोनों ने मिलकर जो ओडीआई सीरीज़ हुई है इन दिनों के बीच, जो तीसरा मैच बांग्लादेश ने जीता था, दूसरा पहला मैच भी इंग्लैंड काफ़ी मुश्किल से जीता था दोस्तों। उनचासवें ओवर में जीता था और 209 ही रन बनाने थे और सात विकेट उनके गिर गए थे। तो ऐसा नहीं कि बांग्लादेश के प्लेयर को अंडर एस्टिमेट कीजिएगा, अभी फ़िलहाल वो भी अच्छे खासे फॉर्म में है, तो पहली टीम अच्छे खासे बन के चुके हैं। ऑफकोर्स आपको बता दूं कि ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों पर ध्यान दीजिएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। दूसरी टीम में फिर से लिटल दास और जॉस बटलर को मैं फिर से ले लूँगा। नूरुल हसन खेलते हैं तो आप ज़रूर उनको भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं ये प्लेइंग इलेवन में रहेंगे। बात करते हैं बैटिंग की, तो ऑफकोर्स डेविड मलान को रखूँगा मैं, यहाँ पर पी सॉल्ट को ड्रॉप करूँगा, एन हुसैन शांतो को भी ले लूँगा। तो यहाँ पे मैं दो ही बल्लेबाजों के साथ जाऊँगा। ऑलराउंडर्स पर चलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं शाकिबुल रहेंगे, यहाँ पर सैम करन को रहेंगे, मेहंदी हसन मिर्ज़ा, ये तीनों तो रहेंगे। लेकिन मोइन अली को मैंने पिछली टीम में नहीं लिया था, जो थोड़ा रिस्की है, तो इस टीम में मैं ज़रूर उनके साथ चला जाऊँगा। अब बात करते हैं गेंदबाजी की, तो मुस्तफ़िजुर रहमान को भी मैं यहाँ पर इस टीम में शामिल कर लूँगा। जोफ्रा आर्चर और आदिल रशीद तो रहेंगे ही मेरे पास। तो तस्किन अहमद को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है, लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, एक आध टीम में आप इनको भी ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि आ, आ, आप एक आध टीम में इनको ड्रॉप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ज़रूर मैं डेविड मलान के साथ एज अ कैप्टन जाऊँगा दोस्तों, और वाइस कैप्टन के लिए जॉस बटलर को चूज़ करूंगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है डेविड मलान को करीब करीब छः ही परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया है, सत्ताईस परसेंट लोगों ने वाइस जो कैप्टन है बटलर को बनाया। लेकिन मैं मलान के साथ जाना चाहता हूँ दोस्तों, क्योंकि शतक मारा था उन्होंने, इन्होंने भी कम नहीं किए थे, लेकिन फिर भी मैं इनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा। अभी फ़िलहाल चलते प्रीव्यू कर लेते हैं। बटलर और लिटल दास दोनों को वापस ले रहा हूँ। एन हुसैन और डेविड मलान दोनों बैट्समैन यहाँ पर है। ऑलराउंडर में शाकिबुल है, मोइन अली है, सैम कुरन है और मेहंदी हसन मिर्ज़ा है। गेंदबाजी में आदिल रशीद, मुस्तफ़िजुर रहमान, जोफ्रा आर्चर को यहाँ पर लिया है। तो कुल मिला के थोड़ी अलग टीम बनी है और कैप्टन और वाइस कैप्टन थोड़े ज़्यादा रिस्की है। डेविड मलान को कैप्टन और बटलर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पे बटलर को भी आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, बटलर को कैप्टन और मलान को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है बटलर को बनाना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि इन पर काफ़ी कम लोगों ने दाव लगाया। वैसे बटलर ने बटलर पर ज़्यादा लोगों ने दाव लगाया। अगर डेविड मलान सक्सेस हो जाते, बटलर से अच्छा कर जाते तो हमें ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए ये रिस्क मैंने लिया है। फिर भी बता दो, आप उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। और आपको बता दूं दोस्तों, ये भी टीम आपको बड़ी बड़ी लीगों के लिए, ग्रैंड लीगों के लिए ज़रूर लगानी ही लगानी है।
पहली टीम की जितना मैं नहीं कहूँगा उतना मैं कहूँगा इस टीम को ज़रूर आप ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी लीगों और ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है या नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी हमने काफ़ी इंटरेस्टिंग डिसाइड किए हैं, तो यहाँ पे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है और आप इसी वजह से ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। फिर भी बता दूँ, उल्टा करना चाहे तो फिर से कर सकते हैं, बटलर को कैप्टन और मलान को वाइस कैप्टन भी आप कर सकते हैं। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी, तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। तीसरी टीम की अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, तीसरी टीम की अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ जॉस बटलर के साथ ही जाना चाहता हूँ, बाकी किसी और कीपर के साथ नहीं जाऊँ। उसके बाद चलते हैं बैटिंग पर, तो डेविड मलान मेरे पास ऑफकोर्स रहेंगे। पी सॉल्ट को मैं वापस लूँगा, अगर यहाँ पर पी सॉल्ट को मैंने फर्स्ट टीम में लिया है तो अगर आप यहाँ पर ए हुसैन के साथ जाना चाहें तो ले सकते हैं। यानी मेरे कहने का जो मतलब है दोस्तों, यहाँ पे इन दोनों में से मतलब पी सॉल्ट या फिर ए हुसैन दोनों में से एक को चूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो अभी फ़िलहाल मैं पी सॉल्ट को चूज़ करूँगा। इसके अलावा इन शांत हुसैन शांतो को मैं ड्रॉप नहीं करूँगा। यहाँ पे बेन डकैत को भी मैं एक टीम में ज़रूर लूँगा, थोड़े रिस्की ज़रूर है लेकिन दोस्तों एक आध टीम में ले सकते हैं, हो सकता है अच्छा परफॉर्मेंस कर दे और हमें ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सके। तो यहाँ पे अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पर फिर से मैं थोड़ा रिस्क लेने जा रहा हूँ। शाकिबुल हसन और सैम करन को हम ड्रॉप नहीं कर सकते, उस वैसे ही हम मेहंदी हसन मिर्ज़ा को भी ड्रॉप नहीं कर सकते और क्रिस वोक्स को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, तो इसीलिए क्रिस वोक्स को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। इसके अलावा अगर मैं बताऊँ आपको तो यहाँ पर मोइन अली या फिर क्रिस वोक्स में से एक को आप अपनी टीम में लीजिएगा। और अब ऑलरेडी मैं एक टीम में मोइन अली को ले चुका हूँ तो इसे और क्रिस वोक्स को नहीं ले रहा, इसीलिए क्रिस वोक्स को यहाँ पे ले रहा हूँ। आप इन दोनों में से किसी को भी चूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके बाद गेंदबाजी की बात कर ले तो गेंदबाजी में मैं दो ही लेने वाला हूँ, तो आदिल रशीद और जोफ्रा आर्चर को ही लूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। थोड़ी अलग और हटके टीम बनी है, थोड़ी ज़्यादा रिस्की ज़रूर कहूँगा मैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन मेहंदी हसन मिर्ज़ा को और आदिल रशीद को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। चलिए दोस्तों प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे कि मेरे पास जॉस बटलर है, मेरे पास मेहंदी माफ़ कीजिएगा शांतो है, डकेत है, डेविड मलान है, पी सॉल्ट है। यहाँ पर मैं पाँच, यहाँ पर दो, एक कीपर और चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। शाकिब उल हसन, क्रिस वोक्स, और सैम कुरन और मेहंदी हसन मिर्ज़ा, चार ऑलराउंडर्स है। और आखिर में मेरे पास दो गेंदबाज है, आदिल रशीद और जोफ्रा आर्चर। तो यहाँ पे कुल मिलाकर काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा रिस्की है क्योंकि यहाँ पर आठ प्लेयर इंग्लैंड के हो चुके हैं, तीन ही प्लेयर बांग्लादेश के हैं। तो ये टीम आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए ही यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए इस टीम को बिल्कुल भी यूज़ ना करें, थोड़ा ज़्यादा रिस्की है। लेकिन रिस्क अगर लेंगे आप और ये अगर आपका दाव सही पड़ जाता है तो आज आपको ये टीम ग्रैंड लीग जिताने ही वाली है, मतलब आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। अगर बात करें दोस्तों तो मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी अलग डिसाइड किए हैं। देख सकते हैं आदिल रशीद को वाइस कैप्टन और मेहंदी हसन मिर्ज़ा को कैप्टन बना रहा हूँ। मेहंदी हसन मिर्ज़ा को इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों क्योंकि बैटिंग भी काफ़ी अच्छी कर लेते हैं और बॉलिंग भी अच्छी कर सकते हैं। बॉलिंग में भी उन्होंने ओडीआई की सीरीज़ में मैं बता दूं आपको दो दो एक मतलब पाँच विकेट कुल मिला के उन्होंने लिए थे और ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग भी ये ठीक ठाक कर लेते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और आदिल रशीद की मैं बात करूँ तो सबसे बढ़िया सीरीज़ जो ओडीआई की थी इन्हीं की गई है। एक मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में चार विकेट, तीसरे मैच में दो विकेट, तो कुल मिला के आठ विकेटें ली थी। तो मैं यहाँ पर सजेस्ट ज़रूर करूँगा कि आप उल्टा करना चाहें तो उल्टा भी कर सकते हैं, मतलब आदिल रशीद को कैप्टन और मेहंदी हसन को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त बांग्लादेश है, पिच बांग्लादेश में तो पिच स्पिनिंग ट्रैक ही रहने वाला है और आदिल रशीद से बढ़िया स्पिनर यहाँ पर नहीं मिलेगा इंग्लैंड के को, तो इसीलिए आप उल्टा करना चाहें तो कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने जो भी आपको सजेशन दिए वो भी आप चेंजेस कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी सेव कर लेते हैं। और आखिर में ये कहूँगा दोस्तों, लगा अगर आपको लगा है कि मेरी तीनों टीमें अच्छी है, मेरा वीडियो अच्छा है, तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो वो तो बता ही सकूँ, साथ ही साथ आ, कुछ और अपडेट रहते तो वो भी बता सकूँ। और एक लास्ट फाइनल टीम देने की भी पूरी कोशिश करूँगा दोस्तों वहाँ पर मैं, और सीधे स्क्रीनशॉट शेयर करूँगा उसका, तो ज़रूर टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद और गुड बाय।